अभी तक की बात करें तो बासठ मिलियन यूजर हो चुके हैं Airtel Payment Bank के। यहाँ पर आप एक्टिव पेमेंट बैंक की लिस्ट देख सकते हैं, जिसमें है नंबर वन पे Airtel payment bank. Account opening बहुत ही ज़्यादा इजी है। आप एयरटेल thanks application को डाउनलोड करेंगे और फर्स्ट उसमें आप अपना वॉलेट क्रिएट करेंगे, जिसके लिए आपसे कुछ बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे। अकाउंट में डिपॉजिट की बात करें तो आप ऑनलाइन जो है डेबिट कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू, यू पी आई के थ्रू, इवन क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी लोड मनी कर सकते हैं। कल ना मेरा नेबर मेरे पास आया और मुझसे कहता है कि मैंने ना अपना खाता खुलवाना है Airtel Payment Bank में। तो मैंने इससे पूछा कि Airtel Payment Bank ही क्यों, और भी बहुत सारी मार्केट में बैंकें हैं जहां पर आप अपना खाता खुलवा सकते हैं। तो उसका जवाब क्या था ये सुनिएगा थोड़ा, फिर आप भी मुझे बताइएगा कि क्या आप भी इसी सोच के कारण जो है Airtel Payment Bank में खाता खुलवाते हैं। तो उसने कहा कि Airtel Payment Bank जो है एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, इसीलिए मैं उसमें अपना खाता खुलवाना चाहता हूं। तब मैंने उसको बोला कि सिर्फ आपको जीरो बैलेंस की फैसिलिटी दे रहा है यहाँ पर, तो ये काफ़ी है अकाउंट ओपनिंग के लिए, और कोई चीज़ मैटर नहीं करती है क्या? जैसे कि आप यहाँ पर जो डिपॉजिट करके रखोगे उस पर आपको कुछ इंटरेस्ट मिलेगा, तो कितना मिलेगा। उसके अलावा आप इनकी सर्विसेज यूज़ करोगे लाइक डेबिट कार्ड वगैरह का या ट्रांजैक्शन का, उसमें आपको कितनी लिमिट मिल रही है, क्या उसके कोई चार्जेस है, ये सब मैटर नहीं करता। तब उसने कहा से हाँ ये सब चीज़ भी तो मैटर करती ही है। तब मैंने उनको बोला कि आप इनके बारे में जानते हो या नहीं जानते हो? तो उन्होंने बोला कि नहीं अभी तो, तो मैं नहीं जानता हूँ, सिर्फ इतना ही जानता हूँ कि ये ज़ीरो बैलेंस सर्विस प्रोवाइड करती है, इसीलिए मैं अपना खाता खुलवाने के लिए आपके पास आया था। तो देखो आप में से भी बहुत सारे यूजर्स होंगे जिन्हें Airtel Payment Bank में खाता तो खुलवाना होगा, लेकिन उनको इसके बारे में पता नहीं होगा कि Airtel Payment Bank उसके लिए काम की है भी या नहीं है और किसके लिए हो सकती है काम की, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। इंडिया में बहुत सारी बैंकें हैं जो कि कुछ सरकारी बैंकें हैं और कुछ प्राइवेट बैंकें हैं। उन्हीं के अलावा कुछ जो है स्मॉल फाइनेंस बैंक भी है और कुछ पेमेंट बैंक भी है। पेमेंट बैंक की अगर हम बात करें तो आर बी आई ने वैसे तो इकतालीस एप्लीकेंट को अप्रूव किया था पेमेंट बैंक ओपन करने का, लेकिन उसमें से कुछ ही लोगों ने जो है अपनी पेमेंट बैंक की सर्विस को शुरू किया, जिसमें से दो तीन ऐसी भी कंपनियां थी जो कि अपना पेमेंट सर्विस यानी पेमेंट बैंक जो है बंद भी कर चुकी है। लेकिन अभी भी जो है मार्केट में छह कंपनियां जो है अपनी पेमेंट बैंक की सर्विस प्रोवाइड कर रही है। तो कौन कौन सी वो बैंकें हैं, चलिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर आप एक्टिव पेमेंट बैंक की लिस्ट देख सकते हैं, जिसमें है नंबर वन पे Airtel Payment Bank और दूसरे नंबर पे है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, तीसरे नंबर पे है फिनो पेमेंट बैंक और चौथे नंबर पे है जियो पेमेंट्स बैंक और पांचवें नंबर पे है पेटीएम पेमेंट बैंक्स, और छठे नंबर पे है N S D L payment bank. इसके अलावा अगर हम बात करें तो आदित्य बिरला पेमेंट बैंक जो कि आइडिया के साथ में टाई अप करके आपको पेमेंट बैंक की सर्विस प्रोवाइड कर रही थी, तो वो बंद हो चुकी है। और वोडाफोन एम पैसा भी लॉन्च हुआ था तो वो भी अभी बंद हो चुकी है। तो पेमेंट्स बैंक में भी आपके पास में ये छह बैंकों की लिस्ट है जिसमें आप अपना खाता खुलवा सकते हैं। तो आखिर airtel payment bank में ही अपना खाता क्यों खुलवाए? तो चलिए इसे समझते हैं कि airtel payment bank में आपको क्या क्या सर्विसेज मिलती हैं। उससे पहले मैं आपको इसका हिस्ट्री बताना चाहूँगा कि airtel payment bank को जो लाइसेंस मिला था दो हज़ार सोलह में ही मिल गया था और उसी टाइम से इन्होंने अपना पायलट प्रोजेक्ट शुरू कर दिया था, जिसकी शुरुआत इन्होंने राजस्थान से की थी और जनवरी दो हज़ार सत्रह से ऑल ओवर इंडिया में लॉन्च हो गया। यानी हर कोई जो है इसे यूज़ कर सकता था, हर कोई जो है अपना airtel payment bank में खाता खोल सकता था दो हज़ार सत्रह से। अभी तक की बात करें तो बासठ मिलियन यूजर हो चुके हैं airtel payment bank के और पाँच लाख से ज़्यादा जो है नेबरहुड बैंकिंग पॉइंट्स हैं इनके। दो हज़ार सत्रह में ही इन्होंने अपना यू पी आई सर्विस भी लॉन्च कर दिया था और airtel payment bank जो है सब्सिडरी है भारतीय एयरटेल की। Now back to the topic कि airtel payment bank में आपको क्या क्या बेनिफिट मिलती है और क्या इसके चार्जेस हैं। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि airtel payment bank जो है आपको जीरो बैलेंस मेंटेनेंस की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। It means आप यहाँ पर जीरो रुपया भी रखोगे तो उसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई चार्जेस वगैरह नहीं देना पड़ेगा, जो कि बहुत सारी बैंकें जो है कन्वीनियंस फी के नाम पर आपसे वसूलती है। अब बात करते हैं कि आप इसमें अपना जो पैसा रखोगे उस पर आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए क्लियरली मेंशन है कि अगर आप अपने खाते में अप टू एक लाख रुपए, यानी मान लीजिए आप अपने खाते में निन्यानवे हजार भी रुपये रखते हो ना, तो आपको जो ब्याज मिलेगा मात्र दो परसेंट का मिलेगा। लेकिन अगर आप अपने खाते में एक लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट रखते हैं, जो कि मैक्सिमम आप दो लाख रुपए तक रख सकते हैं, इससे ज़्यादा पेमेंट्स बैंक को अलाउड नहीं है कि वो अपने खाते में पैसे रख सके। तो दो लाख रुपए तक अगर आप अमाउंट रखते हो एक लाख से ऊपर, तो आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो सेवन परसेंट का मिलेगा। तो इसे अगर हम दूसरे बैंकों से कंपेयर करें तो देखो दूसरे बैंकों में आप हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, चाहे जितना मर्जी रखो, लाख से कम भी रखो ना, तब भी आपको ढाई से तीन परसेंट तक का ब्याज मिल जाता है। क्योंकि अगर आप अपना खाता किसी स्मॉल फाइनेंस बैंक में खुलवाए होंगे तो वहाँ पर आपको तीन परसेंट के आसपास तो ब्याज मिल ही जाता है, आप लाख रुपये से कम भी रखो तब भी। यहाँ तक कि अगर हम सरकारी बैंकों की ही बात करें तो वहाँ पर भी आपको two point six five percent या two point seven five percent तक का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है, आप जो भी वहाँ पर डिपॉजिट करके रखते हो तो। लेकिन इसमें आपको मात्र दो परसेंट का ब्याज मिल रहा है अगर आपका अमाउंट एक लाख रुपए से कम की डिपॉजिट रहती है तो। तो देखिए अगर आप सोच रहे हैं जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने का, it means आपकी इनकम लाखों में नहीं है, तभी आप जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, तो आप यहां पर लाख रुपए से कम का ही डिपॉजिट करके रखोगे, जिसके लिए आपको मात्र दो परसेंट का ब्याज मिलने वाला है। इसके अलावा पेमेंट बैंक में और भी बहुत सारी लिमिटेशंस होती हैं जो कि मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा। पहली लिमिटेशन की बात करें तो वो ये है कि पेमेंट्स बैंक जो है अपना क्रेडिट कार्ड लॉन्च नहीं कर सकते हैं, लोन भी ये प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं।
लिमिटेशन की बात करें तो इसमें आप मैक्सिमम जो डिपॉजिट कर सकते हैं दो लाख रुपए कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पेमेंट्स बैंक के विकिपीडिया में देख सकते हो। सब कुछ जो है क्लियरली आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो आप खुद से इसे रीड कर सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। इसके अलावा ये आपको एफ डी की सर्विस भी प्रोवाइड नहीं करते हैं। अब हो सकता है कि कुछ ऐसे भी महानुभाव होंगे जो कि यहाँ पर कमेंट करेंगे कि मैंने तो अपना पेमेंट बैंक में खाता खुलवाया है और वहाँ पर मैंने एफ डी भी कर रखी है, वो मुझे लोन भी प्रोवाइड करती है और दो लाख से ज़्यादा का भी डिपॉजिट मैं कर लेता हूँ। तो देखिए ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं, लेकिन कैसे पॉसिबल है ये आप समझ नहीं पा रहे हो। इसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एफ डी आप कर सकते हैं, वो कैसे? देखिए एफ डी के लिए इन्होंने ना किसी और बैंक के साथ में पार्टनरशिप किया होता है। जैसे कि एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा फिट बैठेगा वो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के ऊपर। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक एक पेमेंट बैंक है और इंडिया पोस्ट सेविंग अकाउंट जो है एक इंडिया पोस्ट की सर्विस है, जो कि आपको पोस्ट ऑफिस में देखने को मिल जाता है। तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने इंडिया पोस्ट के साथ में टाई अप किया हुआ है कि अगर जैसे ही हमारे पास कोई दो लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट आएगा उसे हम शिफ्ट कर देंगे आपके इंडिया पोस्ट में। तो इस तरह से आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में भी दो लाख रुपए से ज़्यादा का डिपॉजिट कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको एफ डी खुलवाना है तो एफ डी भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में नहीं कर सकते हैं, बल्कि वो इंडिया पोस्ट में आपका ओपन हो जाएगा। तो वैसे ही airtel payment bank ने भी दूसरे बैंक के साथ में टाई अप किया हुआ है, जिसके थ्रू आपको एफ डी सर्विस प्रोवाइड करती है और लोन की फैसिलिटी भी प्रोवाइड करती है, जिसके लिए इन्होंने एन बी एफ सी कंपनी के साथ भी टाई अप किया हुआ है और बैंक के साथ भी टाई अप किया हुआ है। यहाँ तक सब चीज़ क्लियर है तो नीचे कमेंट में यस करके लिखो। तो जैसे कि हमने बात किया कि पेमेंट्स बैंक जो है क्रेडिट कार्ड इशू नहीं कर सकते हैं, लेकिन डेबिट कार्ड या A T M card issue कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर क्लियरली मेंशन है, payment bank can issue A T M card, debit card and providing online और मोबाइल बैंकिंग सर्विस। यानी मोबाइल बैंकिंग सर्विस के लिए आपको डेबिट कार्ड वगैरह इशू किया जाता है, जो कि airtel payment bank भी आपको प्रोवाइड करती है। तो airtel payment bank आपको दो तरह के डेबिट कार्ड प्रोवाइड करती है, पहला जो है वर्चुअल डेबिट कार्ड और दूसरा जो है physical debit card. Virtual debit card वो होता है जो आप मोबाइल एप्लीकेशन में देख पाते हैं और फिजिकल डेबिट कार्ड वो होता है जो आपके घर पर डिलीवर्ड होता है। तो वर्चुअल डेबिट कार्ड का पहले तो ये चार्जेस नहीं लेती थी, लेकिन अब जो है ये चार्जेस लेना शुरू कर चुकी है। वो चार्जेस है पच्चीस रुपये प्लस जी एस टी। तो वर्चुअल डेबिट कार्ड यूज़ करना भी आजकल महंगा हो गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें, अगर आप फिजिकल डेबिट कार्ड लेते हैं तो उसके जो चार्जेस हैं थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है, जो कि देखा जाए तो दूसरे बैंक के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा हाई है, क्योंकि बहुत सारी बैंकें आपको मात्र डेढ़ सौ रुपये में ही डेबिट कार्ड प्रोवाइड कर देती है, फिजिकल डेबिट कार्ड, और अगर उस पर जी एस टी वगैरह लग जाता है तो एक सौ सतहत्तर अठहत्तर रुपये के आपको जो है वो डेबिट कार्ड इशू करके दे देते हैं। लेकिन यहाँ पर जो चार्जेस है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे फिजिकल डेबिट कार्ड के लिए।
और इसके अलावा इसका एनुअल चार्जेस भी है जो कि वन डबल नाइन रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। तो ये तो हो गई चार्जेस की बात, बट इसके अलावा और भी बहुत सारी लिमिटेशन है यहाँ पर। वो ये कि मान लीजिए आपने फिजिकल डेबिट कार्ड ले लिया और उससे ट्रांजेक्शन भी तो आपने करना ही है ना, तो एक बार में आप पच्चीस हज़ार रुपये ही यहाँ से ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, चाहे आप ऑनलाइन करें या ऑफलाइन करें। मान लीजिए आपने अमेज़न से कोई चीज़ एक ऑर्डर करना है जिसकी प्राइस तीस हज़ार रुपये है, तो उस प्रोडक्ट को आप इसके जरिए खरीद नहीं सकते हैं। वो क्यों? क्योंकि इसकी लिमिटेशन है, आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन जो है ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस हज़ार रुपये ही कर सकते हैं। तो इससे कम अमाउंट का ही आप प्रोडक्ट खरीद पाएंगे, इससे ज़्यादा अमाउंट का आप प्रोडक्ट नहीं बाय कर सकते हैं इस डेबिट कार्ड के जरिए भी। इसके अलावा आप पीओएस डिवाइस पर भी ट्रांजेक्शन करेंगे तो वो भी आप मैक्सिमम जो है पच्चीस हज़ार रुपये ही कर सकते हैं। एंड ए टी एम विड्रॉ भी आप मैक्सिमम जो है पच्चीस हज़ार रुपये ही कर सकते हैं। अकाउंट में डिपॉजिट की बात करें तो आप ऑनलाइन जो है डेबिट कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू, यू पी आई के थ्रू, इवन क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी लोड मनी कर सकते हैं। तो डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग और यू पी आई के थ्रू जो डिपॉजिट करेंगे वो बिल्कुल ही फ्री होगा, लेकिन आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू लोड मनी करेंगे तो उसके लिए आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे। मीन्स आप क्रेडिट कार्ड से डिपॉजिट करेंगे तो आपको जो है टू पॉइंट एटीन परसेंट का चार्जेस पे करना पड़ेगा जितना भी आप लोड अमाउंट करोगे। ऑनलाइन के अलावा और भी तरीके हैं इसमें डिपॉजिट करने के, क्योंकि airtel payment bank के पाँच लाख से भी ज़्यादा बैंकिंग पॉइंट्स है जहां पर जाकर आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं और विड्रॉ भी कर सकते हैं। अब ये बैंकिंग पॉइंट्स कहाँ है आपके नियर बाई में, ये कैसे पता लगेगा? तो आप गूगल पे जाकर सर्च करेंगे या फिर आप मैप में जाकर सर्च करेंगे कि एयरटेल बैंकिंग पॉइंट, तो आपको वो सारे लोकेशन देखने को मिल जाएंगे। तो बात करें आप वहाँ पर कितना डिपॉजिट कर सकते हैं जो कि फ्री हो, तो अगर आप जीरो रुपीज़ से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये तक डिपॉजिट करेंगे तो वो डिपॉजिट जो है बिल्कुल ही फ्री होगी। लेकिन आप पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में डिपॉजिट करते हैं तो उसके लिए आपसे ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का चार्जेस लिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आप पच्चीस हज़ार नहीं छब्बीस हज़ार रुपये डिपॉजिट करने जा रहे हैं तो अब आपको पाँच रुपये जो है एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। इसी तरह से आपकी अमाउंट बढ़ेगी तो उसी तरह से आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन यहीं पर अगर आपकी अमाउंट पचास हज़ार से ज़्यादा की है तो उस कंडीशन में आपसे zero point seven five percent का चार्जेस देना पड़ेगा। यानी आप पचास हज़ार से एक हज़ार भी ज़्यादा डिपॉजिट करते हैं तो उस कंडीशन में आपको एक हज़ार रुपये के ऊपर साढ़े सात रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। अब बात करते हैं विड्रॉ के बारे में, क्योंकि जो बैंकिंग पॉइंट्स हैं वहां पर सिर्फ डिपॉजिट ही थोड़ी करने जाओगे, हो सकता है आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी तो आप विड्रॉ भी तो करोगे ना। तो एक महीने में अगर आप दस हज़ार रुपये विड्रॉ करते हैं तो वो बिल्कुल ही फ्री है, उसके लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देना है। लेकिन आप उसी महीने में दस हज़ार से ज़्यादा का विड्रॉ करते हैं तो उसके लिए आपसे zero point six five percent का चार्जेस लिया जाएगा। यानी दस हज़ार से ऊपर एक हज़ार भी अगर आप विड्रॉ करते हो तो आपको साढ़े छः रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। अब बात करते हैं कि ये अकाउंट आप कैसे ओपन कर सकते हो और क्या अकाउंट ओपनिंग के भी कुछ चार्जेस है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप ऑफलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको पचास रुपये जो है शुल्क पे करना पड़ेगा अकाउंट ओपनिंग का। उसके अलावा इसका एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी है जो कि सौ रुपया रखा गया है, जो कि आपको पर ईयर जो है हंड्रेड रुपीज पे करने पड़ेंगे। बट आप इसे ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपको अकाउंट ओपनिंग के लिए कोई भी चार्जेस नहीं देना है। अकाउंट ओपनिंग बहुत ही ज़्यादा इजी है। आप एयरटेल thanks application को डाउनलोड करेंगे और फर्स्ट उसमें आप अपना वॉलेट क्रिएट करेंगे, जिसके लिए आपसे कुछ बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे, लाइक आपका नेम, आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह और आपका पैन नंबर भी लिया जाएगा। इतना सबमिट करते ही आपका वॉलेट क्रिएट हो जाएगा, जिसमें आपको नौ हज़ार रुपये तक की लिमिट मिल जाएगी, यानी वॉलेट में आप नौ हज़ार रुपये तक डिपॉजिट वगैरह कर सकते हैं और उसको यूज भी कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर बात करना है पेमेंट बैंक की। सक्सेसफुली वॉलेट क्रिएट होने के बाद में जब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो वहां पर आपको एक अपग्रेड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप पेमेंट बैंक को ओपन कर सकते हैं। पेमेंट बैंक जब ओपन करने जाएंगे तो वहां पर आपको अपने आधार कार्ड के थ्रू वेरिफिकेशन कंप्लीट करना पड़ेगा, यानी आधार ऑथेंटिकेशन आपको करना पड़ेगा। उसके बाद आपको वीडियो के वाई सी भी करनी पड़ेगी। हाँ, वीडियो के वाई सी की अगर हम टाइमिंग की बात कर लें तो वो आप वीक में सेवन डेज कर सकते हैं, लेकिन उसकी टाइमिंग है जो कि मॉर्निंग दस ए एम से लेकर नाइट के नाइन पी एम तक आप वीडियो के वाई सी करवा सकते हैं। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के बाद आप अपना डिसीजन लेते हैं कि आपको airtel payment bank में खाता खुलवाना है तो आप ये भी खुलवा सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बट मैं अपना ओपिनियन जरूर आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा। देखिए, यहाँ पर बहुत सारी लिमिटेशन है और कुछ चार्जेस भी है जिसके बारे में हमने इस वीडियो में डिटेल में आपको बताया है। तो अब बात करते हैं कि इसमें खाता किसको खुलवाना चाहिए। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप इसमें खाता खुलवा सकते हैं, अगर आप अभी तक बैंकिंग पॉइंट्स के साथ में नहीं जुड़े हैं। लेकिन इससे बेहतर आपको सर्विस चाहिए तो आप अपने नियरेस्ट किसी भी फिजिकल बैंक में अपना खाता खुलवा सकते हैं, जहां पर कोई भी लिमिटेशन वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगी और अच्छा खासा आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपका एज अ प्राइमरी बैंक कोई और खुला हुआ है और एक सेकेंडरी बैंक ओपन करना चाहते हैं तो आप इसे भी ओपन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बट मैं अपना सेल्फ एक्सपीरियंस बताऊं तो मुझे इस बैंक के अलावा Kotak eight one one account और एजू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है बहुत ही बेहतर लगते हैं, क्योंकि मैं जो है इन तीनों ही बैंकों को यूज करता हूं। airtel payment bank भी यूज करता हूं, Kotak eight one one account भी यूज करता हूं और एजू स्मॉल फाइनेंस बैंक भी मैं यूज करता हूं। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो मेरा जो एक्सपीरियंस है कोटक एट वन वन के साथ भी बहुत ही अच्छा रहा है और उस अकाउंट में जो भी मैं डिपॉजिट करके रखता हूं उस पर airtel payment bank के कंपेरिजन तो अच्छा ही इंटरेस्ट मिल जाता है। एजू स्मॉल फाइनेंस बैंक में भी मुझे इससे तो अच्छा ही इंटरेस्ट मिल जाता है। डेबिट कार्ड के भी चार्जेस भी बहुत कम है। इसके अलावा इस तरह की लिमिटेशन भी नहीं है। तो अगर आप एजू स्मॉल फाइनेंस बैंक में या फिर कोटक एट वन वन में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ओपन कर सकते हैं। अगर आप इन दोनों बैंकों में भी ये डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि किस बैंक में खाता खोलें, अगर आप मेरा ओपिनियन मानना चाहते हैं तो आप एजू स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ में जा सकते हैं, इसमें आप अपना खाता खुलवा सकते हैं। अब बात करते हैं एक क्वेश्चन की जो कि बहुत सारे लोगों के मन में चल रहा होगा कि अगर ये बैंकें भाग गई तो।
तो हमारा क्या होगा, हमारे पैसों का क्या होगा, चाहे वो पेमेंट बैंक हो, चाहे स्मॉल फाइनेंस बैंक हो, चाहे प्राइवेट बैंक हो। इसी तरह ज़्यादातर लोग जो है सरकारी बैंकों में खाता खुलवाना चाहते हैं। तो देखो, सरकारी बैंक तो है ही है, वो तो इंडिया में सिक्योर मानी जाती है, ये तो सभी को पता है। लेकिन इनके अलावा जो भी बैंकिंग सर्विसेज आपको प्रोवाइड करती हैं, ये भी आर बी आई से रेगुलेट होकर ही आपको ये बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा जितनी भी बैंकें हैं, चाहे वो पेमेंट बैंक है, स्मॉल फाइनेंस बैंक है, प्राइवेट बैंक है या गवर्नमेंट बैंक है, वो सभी जो है डी आई सी जी सी के तहत जो है इंश्योर्ड होती हैं। डी आई सी जी सी का मतलब होता है deposit insurance and credit guarantee corporation. इसके तहत आपका पाँच लाख रुपए तक का जो अमाउंट है वो इंश्योर्ड होता है, वो आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे बैंक भाग जाए, दिवालिया हो जाए, कुछ भी हो जाए, तब भी आपको वो पैसे मिलेंगे ही मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने खाते में साढ़े चार लाख रुपए डिपॉजिट करके रखते हो, तो अगर किसी भी कारण से वो बैंक दिवालिया हो जाता है तो आपको पूरे के पूरे साढ़े चार लाख रुपए जो है मिलेंगे ही मिलेंगे। बट इसे अगर हम दूसरे एग्जांपल से समझे कि आप अपने खाते में छह लाख रुपए डिपॉजिट करके रखते हो, तो उस कंडीशन में भी आपको मात्र ज़्यादा से ज़्यादा जो आपको मिलेगा वो पाँच लाख रुपए ही मिलेगा, एक लाख रुपए आपको नहीं मिलेगा। तो Airtel Payment Bank का कंप्लीट ओवरव्यू मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है। अब डिसीजन आपका होना चाहिए कि आपको इसमें खाता खुलवाना है या नहीं खुलवाना है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपको हमेशा हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। मैं आपसे मिलता हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।